नमस्कार दोस्तों, सभी को जिनका सिलेक्शन हो गया उनको बहुत सारी शुभकामनाएं, जिनका नहीं हुआ उनका भी इसी भर्ती में हो जाएगा, ऐसा मैं आप लोगों के साथ उम्मीद के साथ प्रार्थना करता हूं। क्योंकि साथियों अभी आपको किसी भी तरह से निराश नहीं होना है। और हाँ, आज से पहले मैंने किसी भी वीडियो में नहीं बोला था कि भाई शेयर करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, लेकिन आज इस वीडियो में बोल देता हूँ कि जितने भी साथी चाहते हैं कि ये भर्ती रद्द होनी चाहिए, सारे साथी मिलकर के इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, लाइक करें, शेयर करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दे और कमेंट करके बताएं कि कौन-कौन साथी jaipur आ रहा है हमारे साथ। और देखना ऐसा नहीं है कि आप सोचते हो मैं लाइक या सब्सक्राइब के लिए वीडियो बनाता हूँ, मेरे बहुत से फॉलोअर हैं। आप कहीं पे भी गूगल पे, फेसबुक पे कहीं पे भी सर्च कर लेना ajeetsaini 099 के नाम से। फेसबुक पे मेरे लगभग 60,000 के समथिंग फॉलोअर है। और जो और तो क्या बताऊँ यार, बहुत से अदर ऐप है, शॉर्ट वीडियो वाले ऐप है, मेरे बहुत बहुत सारे फॉलोअर है यार, ऐसी कोई बात नहीं है। मैं लाइक शेयर सब्सक्राइब के लिए नहीं बनाता हूँ वीडियो वीडियो, ये तो बस ये ऐसा है किसी के साथ अन्याय हुआ है तो मैं वीडियो लेकर के आ गया हूँ आपको। और सभी को बता देता हूँ इस वीडियो में कि आने वाली 11 जुलाई को हम सभी साथियों को एक साथ मिलकर के कोर्ट के सामने इकट्ठा होना है। अब सभी साथियों की जब आंख खुल गई है, जो 80-85 वाले भी हमें बोल रहे थे, हमारा मजाक उड़ा रहे थे कि यार ऐसी बात कर रहे हो, मेरिट तो 80 जाएगी, 85 जाएगी, सबका सिलेक्शन हो जाएगा। तो अब आप सभी की आंखें खुल गई है कि जिन्होंने पेपर लिया था, जो चोर है, उन्हीं का सिर्फ इस भर्ती में सिलेक्शन हुआ है। और अभी भी बताना चाहता हूं, जो 95 और 99 वाले लड़के हैं जो सोच रहे हैं कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो मैंने जिस दिन एग्जाम हुआ था उस दिन वीडियो डाला था, उस दिन बोल दिया था कि मेरिट जो है 95 से 97 के बीच में रहेगी, वो कि वो मेरिट रही है। और आज बता देता हूँ आपको फाइनल मेरिट कम से कम ओबीसी की 99 कम से कम बता रहा हूँ, और ओबीसी की 99 से 101 भी रह सकती है। जनरल की बताना चाहता हूँ 101 से 103 रहेगी। याद रखना आप इस बात को, मैंने आज बोल दिया है, इतनी ही मेरिट रहेगी। और अगर अभी भी आप स्टूडेंट नहीं जागे, आपकी अभी भी आंखें नहीं खुली है, तो ये लास्ट चांस है आपके लिए। अगर आप 11 जुलाई को एक साथ आ जाओगे तो अभी भी मैं पूरी तरह से आपको आश्वासन दिलाता हूँ, पूर्ण विश्वास है मुझे कि हम इस भर्ती को रद्द करवा के रहेंगे, क्योंकि इस भर्ती में पूरी तरह धांधलीबाजी हुई है, सेंटर पे गड़बड़ियाँ पाई गई है, ओएमआर सीट चेंज हुई है, पेपर बिका है, मेरिट बहुत ज़्यादा रही है। इसका सिर्फ यही रीज़न है।
और बताना चाहता हूँ आप लोगों को कि यार जब आप लोग मैं वीडियो डालता था तो बहुत से साथी भाई थे जो कमेंट करते थे कि यार तेरे नंबर बता, तेरे नंबर बता। अरे अब वो कमेंट करने वाले कहाँ गए? जो वे अस्सी, पिचासी, नब्बे वाले थे ना, वो कमेंट करके बोलते थे, वो चाहते थे कि भर्ती रद्द नहीं होनी चाहिए, पूरी ईमानदारी के साथ हुई। अरे अब आओ, अब कमेंट करके बोलना तू, जो जो बोलते थे वो कमेंट करके बोलो मेरे को, मेरे से मेरे नंबर पूछो। मेरे तिरानवे पॉइंट छियासठ नंबर आए थे, ठीक है। और अगर पेपर पूरी ईमानदारी के साथ होता ना तो मैं अभी भी इस पेपर को फाइट करता। और अभी बता दें, जो सुनील चौधरी है ना, जो झुंझुनू वाला, उसको मैं बताना चाहता हूँ कि तूने पेपर खरीदा है, ठीक है, बता देता हूँ तूने पेपर खरीदा है। और अगर तूने पेपर नहीं खरीदा, मैं नाम ले रहा हूँ साफ तौर पे, तूने पेपर नहीं खरीदा है तो किसी भी एक्सपर्ट से एक तू पेपर बनवा ले, मेरे सामने बैठ के तू पेपर दे वही और मैं देता हूँ, तू मेरे से ज़्यादा नंबर लेके दिखा देना, मैं मान जाऊँगा तूने तैयारी की। तूने किसी कोचिंग का मुँह नहीं देखा यार, ना ही तूने कभी किसी बुक का, तुझे दस सब्जेक्ट का नहीं पता, कहाँ से तेरे 112 क्वेश्चन हो गए बता। जिन लड़कों ने तीन तीन साल बाहर रह के तैयारी की थी ना, उन लड़कों को सिलेक्शन नहीं हुआ। मेरा एक साथी है, तीन साल से जयपुर पढ़ा था, कंटिन्यू तीन बार उसने कोचिंग की और इतनी पढ़ाई करता था, इतनी पढ़ाई करता था, उस लड़के का सिलेक्शन नहीं हुआ, तो किन का सिलेक्शन हुआ है? और बता देता हूँ, जिन 2000 लड़कों ने पेपर लिया था ना, उनके ही इसमें रोल नंबर छपे हैं, जो 800 फालतू नंबर छपे हैं ना, वो सारे बाहर हो जाएंगे। और जो 2000 लड़के जिन्होंने पेपर लिया था उनमें से भी 600 बाहर होंगे। पेपर लेने वाले भी 600 लड़कों को सिलेक्शन नहीं होगा, ये बता देता हूँ मैं। आने वाले टाइम में कम से कम सात से आठ क्वेश्चन और मेरिट आई जाएगी जब फाइनल मेरिट आएगी। तो साथियों याद रहे, 11 जुलाई कोर्ट के सामने ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुंचना, कम से कम दो तीन हज़ार की संख्या में पहुंचना है यार। ये मत सोचना कि फील्ड एक दिन नहीं करो क्या हो जाएगा, एक दिन प्रैक्टिस से हज़ार दो हज़ार का नुकसान हो जाएगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं होने वाला। 11 जुलाई याद रहे रहे आप लोगों के। और वीडियो को शेयर सबसे ज़्यादा करना ताकि सभी साथियों के साथ सूचना पहुंच जाए, और सब्सक्राइब कर लेना। आने वाले टाइम में इसी चैनल पे भर्ती रद्द से संबंधित जो भी न्यूज़ है आती रहेगी। Thank you, bye.